हेलो दोस्तों and welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं Envi Receipt Script हमारे QBCore server में। इस स्क्रिप्ट में आप रिसिप्ट प्रिंट कर सकते हो एंड किसी और प्लेयर को दे सकते हो। एंड इसमें सबसे मेन बात है कि आप उस रिसिप्ट में जितने मर्जी आइटम ऐड कर सकते हो एंड उनके अमाउंट भी ऐड कर सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। सो आपको आ जाना है इस पेज पे, ये है FiveM forums का पेज एंड इसके अंदर इसके सारे फीचर्स मैंशनड है। जो फीचर मैंने आपको बताए वो बिल्कुल बेसिक फीचर्स है। इसके अलावा आप इस स्क्रिप्ट को बाकी स्क्रिप्ट के साथ इंटीग्रेट कर सकते हो, जिसके हेल्प से ये ऑटोमेटिक रिसिप्ट भी जनरेट करके ऑटोमेटिकली प्लेयर को दे भी देगा। सो, यहाँ पे ये सब है। सो, स्टार्ट करते हैं हम इसकी अब इंस्टॉलेशन को। सो, ये है इसका गिटहब का पेज एंड इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड इसके इसको डाउनलोड करने से पहले हमें डाउनलोड करना पड़ेगा ऑक्सलिब को। सो, आपको आ जाना है इस पेज पे एंड आपको इसके बाद क्लिक करना है रिलीजेस पे। रिलीजेस पे आने के बाद आपको स्क्रोल करना है नीचे एंड ऑक्सलिब डॉट जिप को डाउनलोड कर लेना है। जब तक ये डाउनलोड हो रहा है इतने हम हमारी स्क्रिप्ट को भी डाउनलोड कर लेते हैं कुछ यहाँ से। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों चीज़ें डाउनलोड हो चुकी है एंड अब हम इनको हमारे सर्वर के अंदर एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। सो, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ अपने QBCore server में एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मैं रिसोर्सेज फोल्डर के अभी अंदर हूँ। सो, यहाँ पे मैं इसको सिंपली एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ कुछ ऐसे, ड्रैग एंड ड्रॉप। इसके बाद मैं इसको एक बार ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इसके सारी फाइल्स हमें विजिबली दिखती हैं। इसके बाद ओपन करता हूँ Envi Script को एंड इसको भी मैं एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ कुछ यहाँ पे ही। इसके बाद मैं इसको रीनेम कर लेता हूँ, जो मेन है हम इसको यहाँ से हटा देंगे। सो, यहाँ पे यही था इसको एक्सट्रैक्ट करने का काम। एंड इसके बाद आ जाती है इसकी इंस्टॉलेशन। अब इंस्टॉलेशन में हमारा मेन काम होगा यहाँ पे इन्वेंट्री के आइटम्स को ऐड करना। एंड यहाँ पे अगर हम स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे वो आइटम हमें सीधे नहीं दिए होते, मतलब हमें खुद से ऐड करने हैं, because यहाँ पे इसके गिटहब पे पेज पे वो नहीं मिलते जो हमें कॉपी करते हैं हमेशा आइटम्स डॉट लुआ में। सो हम मैनुअली कर लेते हैं उस चीज़ को भी। तो आपको आना है क्यूबी में, इसके बाद आना है आपको QBCore में, शेयर्ड में आना है एंड इसके बाद आइटम्स डॉट लुआ। यहाँ पे नीचे आने के बाद कुछ यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको कोई दो लाइन कॉपी करनी है। इन दो लाइन को हम कर लेंगे कॉपी एंड मैं ट्राई करता हूँ आपको ये चीज़ डिस्क्रिप्शन में दे दूँ जिससे आपको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। एंड इसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे आइटम के नेम चेंज करने हैं कुछ यहाँ से। सो, वो हमें मिल जाएंगे ये। सबसे पहला आइटम नेम है हमारा रिसिप्ट, तो हम यहाँ पे लिख देंगे रिसिप्ट, नेम भी रिसिप्ट, और यहाँ पे जो लेबल है जो हमें शो करना है वो आ जाएगा रिसिप्ट। वेट इसका कर देंगे वन, सिंपली जो वेट रखना है वो आप रख सकते हो। इसके अलावा जो दूसरा आइटम है वो होगा हमारा पेमेंट टर्मिनल, जो होगा एक Receipt Printer. सो ये भी कर देते हैं।
एंड इसका जो लेबल है वो मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से कुछ यहाँ पे। इसके बाद आपको क्या करना है, जो इन्वेंट्री इमेज है उसमें आपको सेम नेम रखना है, because इसकी जो इन्वेंट्री इमेजेस है वो हमें स्क्रिप्ट के अंदर दिए हुए हैं, सो हम उनको सीधा कॉपी कर लेंगे। इनको आप यूनिक रख सकते हो, यूजेबल रखना है हमें, and should close true. So ये सब ऐसे ही रहेगा एंड इसके बाद जो है आगे ऐसे ही रहेगा, बस ये आप चेंज कर लेना अपने हिसाब से इसकी डिस्क्रिप्शन। सो यहाँ पे इतने काम था, मैंने इसको कर लिया है इधर सेव। अब सेव करने के बाद मैं इसको करता हूँ क्लोज एंड इसके बाद मैं आ जाता हूँ वापस हमारी स्क्रिप्ट में, because अब मेरे को क्या करना है, मैं इमेजेस कॉपी करूँगा इसकी। सो ये दो इमेजेस हमें इसके अंदर मिलती है एंड इनको मैं कॉपी करके इसकी इन्वेंट्री में पेस्ट कर लूँगा। वो हमें मिलती है यहाँ पे कुछ inventory script, H T M L, images and यहाँ पे पेस्ट। सो ये काम था, हमने ये काम भी कर लिया। अब बारी आ जाती है मेटा डेटा की। सो मेटा डेटा होता है हमारा data of the data. So इसको भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। सो ये देखिए क्यूबी इन्वेंट्री का है, आपको इसको ही कॉपी करना है एंड यहाँ पे क्यू एस इन्वेंट्री का है, तो जहाँ पे जिस चीज़ का दिया हुआ है आपको वही यूज़ करना है, आप इधर उधर ना कर देना। सो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, क्यूबी इन्वेंट्री में ही रहना है एंड यहाँ पे आप आ जाना है एच टी एम एल में J S and app dot J S, ये इसकी जावास्क्रिप्ट फाइल है एंड इसके अंदर आपको सर्च करना है एल्स if statement को। इसके बाद एक बार हम स्किप करते हैं इसको एंड ये आइटम डॉट डेटा आपको कुछ ऐसा दिखेगा, तब आपको यहाँ पे आके उसको पेस्ट कर देना है। आपको करना है यहाँ पे शिफ्ट प्लस एंटर एंड एक बैक स्पेस प्रेस करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको आ जाना है इसके गिटहब पेज पे एंड यहाँ से आपको इस ब्लॉक को कॉपी करना है, जिसका बटन आपको मिल जाएगा कुछ यहाँ पे। इसको मैंने यहाँ से करा है कॉपी एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसको सिंपली पेस्ट। यहाँ पे जैसे हमने पेस्ट किया है, इसके बाद आपको देखना पड़ेगा ये जो ब्रैकेट है ये मैच होने चाहिए। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट है तो मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूंगा। तो आप देख सकते हो इसका ब्रैकेट यहाँ क्लोज हो रहा है एंड ऊपर वाले का ब्रैकेट यहाँ क्लोज हो रहा है। इसमें कोई भी गड़बड़ आप मत करना, because इससे आपकी जो इन्वेंट्री स्क्रिप्ट है वो रन नहीं कर पाएगी। अगर हो तो आप दो तीन बार वेरीफाई कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने इतना भी काम कर लिया, ये मैं कर देता हूँ क्लोज एंड बाकी चीज़ें एक बार देख लेते हैं और क्या क्या करना पड़ेगा। तो हमने ये सब कर लिया है, आइटम रजिस्टर जो हमने करनी थी वो हमने कर दी, because ये है अपनी ऑक्स इन्वेंट्री का। एंड आगे चलते हैं। तो यहाँ पे इसके दो मेथड दिए हुए हैं जैसे मैंने आपको बताया। तो सिंपल मेथड जो मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा एंड इसका एक एडवांस मेथड भी है। अब यहाँ पे ये स्क्रिप्ट टू स्क्रिप्ट डिपेंड करता है आप इसको कौन सी स्क्रिप्ट के अंदर इंटीग्रेट करते हो, बट आपको सिंपली इसके एक्सपोर्ट्स यूज़ करने हैं एंड वो आपको रिसिप्ट जनरेट करके दे देगा। सो यहाँ पे ये सब थी दोस्तों इसकी इंस्टॉलेशन। सो अब हमें क्या करना है, हम इसके जो नेम्स है, इन इसके जो आइटम नेम है वो हमको करते हैं यहाँ पे कॉपी स्क्रिप्ट के नेम्स को एंड इनको हमारे सर्वर सी एफ जी में पेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आ गया नीचे, यहाँ पे करता हूँ मैं इंश्योर Envi Scripts एंड इससे पहले आपको इंश्योर करना है ऑक्सलिब को। सो मैं इसको कर लेता हूँ कुछ यहाँ पे इंश्योर।
तो ये भी कर लिया है मैंने। सो यहाँ पे मैंने इनको पेस्ट कर दिया है एंड इनको सेव कर दिया है। सो अब क्या करता हूँ मैं, इसको करता हूँ बंद। एंड अब हमें एक छोटी सी चीज़ करनी है, वो है हमें स्क्रिप्ट के अंदर जाके इसकी कन्फिग फाइल में फ्रेमवर्क को चेंज करना है। सो जैसा आपको पता है कि ये बनी हुई है E S X as well as QBCore के लिए। एंड बाय डिफॉल्ट यहाँ पे ESX दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम इसको चेंज करके कर देंगे क्यूबी, एंड यहाँ पे क्यूबी को भी यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। बस अगर आप यूज़ करते हो एपी गवर्नमेंट स्क्रिप्ट को तो आपको इसको ट्रू करना है एंड ये उससे आप इंटीग्रेट कर सकते हो। इसके अलावा आप यहाँ पे टैक्स भी चेंज कर सकते हो। सो यहाँ पे ये सब चीज़ की कस्टमाइजेशन। सो यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ क्लोज एंड अब करता हूँ मैं अपने सर्वर को स्टार्ट एंड एक्सपीरियंस करते हैं इस स्क्रिप्ट को। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting, जो है FiveM official hosting partner, and इनके हेल्प से आप अपना FiveM Server होस्ट कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट। एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, यहाँ पे मैं हमारे सर्वर के अंदर आ चुका हूँ एंड अब सबसे पहले मैं स्पॉन करता हूँ हमारे रिसिप्ट प्रिंटर को। सो, उसके लिए मेरे को क्या करना है, मेरे को करना है give item I D one and payment underscore terminal. ये नेम आप चेंज कर सकते हो एंड जहाँ जब आप चेंज करो तो आपको सारी स्क्रिप्ट के अंदर भी चेंज करना पड़ेगा। सो यहाँ पे मैं इसको कर लेता हूँ स्पॉन एंड ये आ चुका है मेरी इन्वेंट्री पे। सो मैं इसको एक बार फर्स्ट पे लेके आता हूँ एंड अब मैं वन प्रेस करता हूँ एंड आप देखना एक मेन्यू ओपन होगा। सो यहाँ पे पेमेंट टर्मिनल का मेन्यू ओपन हो चुका है। सो, सबसे पहले मेरे को क्या करना है, मेरे को करनी है आइटम्स ऐड। अब मैं आइटम में लिख दूंगा for example car parts price hundred. इसके बाद मैं करता हूँ फिर से add to bill service charge two hundred. तो मैंने सिंपली यहाँ पे दो चीज़ें ऐड कर दी, आप यहाँ पे देख सकते हो बास्केट में। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इनको कर देता हूँ प्रिंट। आपको जितनी कॉपीज चाहिए आप यहाँ पे लिख सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे वन, एंड अगर कस्टमर ने पहले ही पे कर दिया है सो आप यहाँ पे इसको टिक कर दो एंड कन्फर्म। इसके बाद ये पूछता है कि क्या मैं ये आपकी बास्केट को क्लियर कर दूँ, तो अगर आपको येस करवाना है तो आप करवा सकते हो, वरना रहने दे सकते हो। सो यहाँ पे मेरे को रिसिप्ट मिल चुकी है, अगर मैं आपको इन्वेंट्री ओपन करके दिखाऊं। एंड यहाँ पे इसका मेटा डेटा भी आप देख सकते हो एंड उसके सबसे नीचे दिखता है पेमेंट सक्सेसफुल, मतलब पेमेंट हो चुकी है। इसके अंदर कोई पेमेंट वाला इंटीग्रेशन अभी तक नहीं है कि यूज़र को पेमेंट खुद से इस, इसमें करनी पड़े। सो पेमेंट आपको मैनुअली ही लेनी पड़ेगी। सो यहाँ पे अब मैं फोर प्रेस करता हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को रिसिप्ट मिल चुकी है एंड ये कुछ ऐसी दिख रही है। इसके अलावा इसका एक एडवांस सेटअप है जो मैंने आपको पहले ही बताया एंड उसके ऊपर एक डिटेल डॉक्यूमेंटेशन भी मैं लेके आऊँगा अपनी वेबसाइट पे एंड वो आपको कुछ दिनों में देखने को मिलेगी एंड उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शायद कुछ दिनों में देखने को मिले या फिर आपको मेरे डिस्कॉर्ड पे भी देखने को मिलेगा। सो दोस्तों ये थी बहुत बढ़िया स्क्रिप्ट Envi Scripts की तरफ से एंड ये बिल्कुल फ्री है। सो आप इसको डाउनलोड करके एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हो एंड आपको स्क्रिप्ट कैसी लगी आप मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना एंड अगर आपको कोई सजेशन हो तो वो भी आप मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना, मैं ट्राई करूँगा उसको भी फीचर करने का। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM Server इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो वी या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना बिकॉज उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।